तो आज मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि तुम क्लास ट्वेल्थ में क्या क्या पढ़ने वाले हो। अब देखो, यहाँ पर मैं तुम्हें वो चैप्टर्स नहीं बताने वाला कि ये चैप्टर्स रिलेटेड है, तुम्हें ये नहीं पढ़ना, वो नहीं पढ़ना। मैं तुम्हें क्लास ट्वेल्थ का पूरा का पूरा सिलेबस बताने वाला हूँ कि तुम क्लास ट्वेल्थ में Computer Science में क्या क्या पढ़ोगे, ठीक है। और हर चैप्टर में तुम क्या क्या सीखने वाले हो मैं तुम्हें ये भी बताने वाला हूँ। तो इससे तुम्हारे लिए चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग हो जाएंगी, ठीक है, और तुम्हें मज़ा आएगा पाइथन पढ़ने में। खैर, अगर अभी तक क्लास इलेवन में तुमने पाइथन पढ़ा नहीं है, बिल्कुल भी कुछ नहीं पढ़ा है, तो भी तुम्हें बहुत मज़ा आने वाला है। क्लास ट्वेल्थ में तुम सीख जाओगे। क्यों सीख जाओगे, वीडियो आगे देखो, मैं तुम्हें बताऊंगा क्यों सीख जाओगे, और काफ़ी अच्छे तरीके से सीख जाओगे। ऐसा नहीं है कि तुम थोड़ा सीखोगे, थोड़ा कुछ समझ आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तुम अच्छे से सीखने वाले हो चीज़ों को। अब देखो, क्लास ट्वेल्थ में जितने भी चैप्टर्स है उसमें प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा काम होने वाला है। मतलब कि तुम अभी तक जो क्लास इलेवेंथ में काम करते जा रहे हो उससे काफ़ी ज़्यादा काम करने वाले हो तुम क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। तो यहाँ पर प्रैक्टिकली तुम्हें बहुत ज़्यादा काम पड़ेगा। तो अगर तुम्हारे पास हमेशा कंप्यूटर या फिर लैपटॉप नहीं रहता तो तुम अपने फ़ोन में भी सारे के सारे प्रैक्टिकल्स कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि तुम क्लास इलेवेंथ में जो कर रहे थे कि पाइड्रॉइड इंस्टॉल कर लिया, अब सब कुछ किए जा रहा है, किए जा रहा है, सब कुछ हो रहा है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर थोड़ा सा तुम्हें फंक्शनैलिटी बढ़ानी है, ठीक है। यहाँ पर प्रैक्टिकल के काम यहाँ पर अभी ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पर तुम क्या करोगे, यहाँ पर तुम्हें मेरी एक प्लेलिस्ट है, मैंने पूरी की पूरी एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है कि इस चैप्टर में फाइल हैंडलिंग बताई गई है। अब तुम फाइल हैंडलिंग अपने फ़ोन के अंदर कैसे करोगे, ठीक है। हमारे कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में तो आसान होता है कि कर लेंगे आराम से, लेकिन फ़ोन में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो पूरी प्लेलिस्ट मैंने बनाकर रखी हुई है हर एक चैप्टर के लिए कि ये काम तुम कैसे करवाओगे अपने फ़ोन पे, ठीक है। तो वो प्लेलिस्ट तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर तुम सिर्फ फ़ोन में कोडिंग वोडिंग करते हो, ठीक है। लैपटॉप या फिर कंप्यूटर तुम्हारे पास हमेशा नहीं होता तो। और देखो, तुम्हारी तरह अभी जो क्लास टेंथ से जो बच्चे पास आउट होकर क्लास इलेवेंथ में आए हैं, तुम्हें उन्हें मेरी प्लेलिस्ट रेफर करनी है। वो क्लास इलेवेंथ की जो भी सी एस वाली है वो भी मैं तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वो तुम शेयर कर सकते हो, मतलब करनी है अगर तुम चाहो तो, और अगर ना चाहो तो। और जैसे कि मैं अभी तुम्हें अभी अपने चैनल पे क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन मैं इस चैनल के अलावा भी एक और चैनल खोलने वाला हूँ, उसमें मैं कुछ अलग करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं तो तुम्हें वहाँ पर भी मुझे सपोर्ट करना है, ठीक है। वो जल्दी उसकी अनाउंसमेंट वीडियो आएगी कि उसमें मैं क्या करने वाला हूँ, क्या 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 चीज़ें आने वाली हैं, तो वहाँ पर भी तुम्हें मुझे हेल्प करना है। और अब आगे मैं तुम्हारी थोड़ी हेल्प कर देता हूँ कि क्या क्या पढ़ने वाले हो। ज़्यादा टाइम वेस्ट हो चुका है मुझे पता है, लेकिन फिर भी चलो। अब देखो, मैं तुम्हें काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ाने वाला हूँ और तुम्हारे काफ़ी अच्छे मार्क्स भी आएंगे बोर्ड्स में, क्योंकि मेरे खुद 99 आए थे क्लास ट्वेल्थ में बोर्ड्स में, आ, सिर्फ Computer Science में, और बाकी सब्जेक्ट के मार्क्स मत पूछना। आगे बढ़ते हैं। और अब मैं यहाँ पर तुम्हें जो चैप्टर्स बताने वाला हूँ वो मैं तुम्हें सुमिता अरोड़ा की बुक फॉलो करके बताऊंगा, क्योंकि ये जो बुक है सुमिता अरोड़ा की बुक, ठीक है, और इसको मैं फॉलो करके बताने वाला हूँ। और क्योंकि बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज ना हो जाए कि इस बुक में तो इस चैप्टर का नाम ये दिया हुआ है, उस बुक में वो चैप्टर का नाम है, ठीक है। तो सबके लिए एक कॉमन रिसोर्स मैंने बता दिया कि इस बुक में जैसे जो सीरीज़ तुम्हें दी हुई है मैं वो सीरीज़ यहाँ पर फॉलो करने वाला हूँ। तो क्या क्या पढ़ने वाले हो, अब चैप्टर वन और टू तुम्हारे पास है, रिविजन टूर वन और रिविजन टूर टू, ठीक है। अब ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ में, सॉरी क्लास इलेवेंथ में कुछ नहीं पढ़ा है पाइथन में, ठीक है, कुछ नहीं पढ़ा या फिर उन्हें पाइथन समझ नहीं आया, जो कुछ भी कुछ भी रीज़न हो सकता है, या फिर किसी और चक्करों में पड़े हो।
तो अभी आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने तुम्हें पहले बताया कि पहले के दो जो चैप्टर हैं वो है रिवीजन वन और रिवीजन टू टू, ठीक है। तो रिवीजन टू जो वन है उसमें तुम्हारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं कि तुम यूजर से इनपुट कैसे लोगे, if else क्या होता है, ठीक है, या फिर फॉर लूप क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें। फिर रिवीजन टू टू जो है उसमें क्या है, उसमें तुम्हारे जो अलग अलग डेटा टाइप्स जो हैं, जैसे कि लिस्ट, टपल्स, लिस्ट, डिक्शनरीज वगैरह। तो रिवीजन टू वन और रिवीजन टू टू तुम्हारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा अगर तुम्हारी क्लास इलेवेंथ अच्छी नहीं गई है तो। और अगर तुमने अच्छे से अगर पढ़ा हुआ है तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ने वाली तुम्हें रिवीजन टूर वन और रिवीजन टूर टू पढ़ने की, लेकिन फिर भी मेरी व्यूज़ बढ़ाने के लिए पढ़ सकते हो तो पढ़ लो, वॉच टाइम भी बढ़ जाएगी और लाइक्स कर सकते हो और कमेंट भी कर सकते हो, मैं तुम्हें मना नहीं करूँगा। आगे बढ़ते हैं। तो फंक्शंस, अभी चैप्टर थ्री जो है यहाँ पर तुम्हें स्टार्ट होता है फंक्शंस, ठीक है। अब फंक्शंस क्या होता है, फंक्शन मैं तुम्हें ऑलरेडी काफ़ी टाइम काफ़ी बार बता चुका हूँ जब मैं तुम्हें टोकन्स वगैरह बता रहा था, जल्दी जल्दी बता देता हूँ, ठीक है। तो मान लो कि तुम्हारे पास एक बहुत बड़ा कोड है और वहाँ पर तुम्हारे पास कोई एक लाइन है, बीस लाइन का एक कोड है, उसमें बीच में कोई एक जगह है, बीच में जो बीस लाइन के कोड है वो तुम बार बार यूज़ कर रहे हो अपने कोड पे, ठीक है। मतलब ऊपर में तुमने कहीं यूज़ किया, फिर नीचे कहीं और उसकी ज़रूरत पड़ी तो फिर से तुमने लिख दिया, तो इस पर तुम क्या करोगे? अब जाहिर सी बात है अगर इसको आसान बनाना है तो तुम क्या करोगे, कॉपी पेस्ट कर दोगे। लेकिन ये एक सही तरीका नहीं है, तुम्हारा कोड काफ़ी लंबा हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इसको तुम छोटा कैसे कर सकते हो, तो तुम उन बीस लाइन के कोड को एक, वैसे तुम्हारे सिलेबस के हिसाब से तुम्हारे लिए बीस लाइन का कोड काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा अगर तुम अपने ये क्लास इलेवेंथ के बारे में अगर पढ़ रहे हो तो। तो मान लेते हैं कि वो बीस लाइन का कोड नहीं, वो पाँच लाइन का कोड है, ठीक है। और तुम्हारा ईगो हर्ट ना हो इसीलिए मैं बोल देता हूँ कि चलो वो दस लाइन का कोड है। अब वो दस लाइन का कोड है और तुम हर जगह उस दस लाइन के कोड को कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कर रहे हो, तो फिर ये बहुत आ, क्या बोलूँ मैं इसमें, काफ़ी बेकार प्रैक्टिस है कोड की, ठीक है। तो तुम इसको सॉल्व कैसे करोगे, तो देखो यहाँ पर क्या होता है कि हम एक फंक्शन बनाते हैं, कोई एक नाम रख देते हैं फंक्शन का, ठीक है, और एक फंक्शन बनाते हैं और उसके अंदर वो पाँच लाइन का, सॉरी दस लाइन का कोड वहाँ पर स्टोर कर देते हैं, ठीक है। और उस फंक्शन को हम जहाँ जहाँ हमें उन दस लाइन के कोड की ज़रूरत होती है उस फंक्शन को हम वहाँ पर कॉल कर लेते हैं, बस बस फंक्शन का नाम लिख देते हैं तो वो फंक्शन कॉल हो जाता है, एक तरीका होता है, ठीक है। तो वो फंक्शन कॉल हो जाता है, तो हमें वो बार बार वो कोड, वो जो दस लाइन का कोड है उसे बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम उस फंक्शन का नाम ही लिख देते हैं और वो कॉल कर देते हैं। बस एक बार हमें डिफाइन करना होता है, मतलब उस फंक्शन के अंदर वो दस लाइन का जो कोड है वो हमें एक बार डालना होता है। तो इस तरह से एक फंक्शन बन जाता है। तो ये होता है एक फंक्शन, मैं तुम्हें बहुत बार बता चुका हूँ, अभी भी मैंने बता दिया। अब जब तुम हम चैप्टर पढ़ेंगे तब भी मैं तुम्हें बताऊंगा। और फंक्शन में और भी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं कि मैंने इतना बता दिया फंक्शन ये होता है तो खत्म हो गया, अभी फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन में कुछ चीज़ें हैं, तो तुम्हें फंक्शंस पढ़ाऊंगा मैं। अब जो चौथा चैप्टर आता है वो आता है लाइब्रेरीज का, ठीक है। तो लाइब्रेरीज क्या होती हैं, अब देखो मैंने तुम्हें फंक्शंस बताया, ठीक है। अब तुम एक सिर्फ एक मान लो कि तुम सिर्फ एक ऐसा पाइथन फाइल बना रहे हो जिसे तुम जिसमें सिर्फ फंक्शंस तुम ऐड कर रहे हो, ठीक है। अब तुम फंक्शंस डिफाइन कर रहे हो और उसमें तुम कुछ काम नहीं करवा रहे हो, सिर्फ फंक्शंस डिफाइन करा रहे हो और तुम्हारे पास कोई एक दूसरा पाइथन फाइल है। अब यहाँ पर तुम क्या कर रहे हो कि इस पाइथन फाइल को इंपोर्ट करवाओगे तुम और इसके फंक्शन जो है उनका नाम लिख के एक्सेस करोगे, ठीक है, ये काम करवा सकते हो तुम। तो ये जो फाइल बन गई ना यहाँ पर, जहाँ पर तुम सिर्फ फंक्शंस को स्टोर कर रहे हो, ठीक है। तो ये जो फाइल बन गई पाइथन की फाइल, इसे तुम एक मॉड्यूल कह सकते हो, ठीक है। और उसी मॉड्यूल के जो बहुत सारे, अगर तुम्हारे पास पाँच छः मॉड्यूल साथ में, उसको तुम एक कलेक्शन बना रहे हो, ठीक है, तो उस कलेक्शन को हम क्या कहते हैं, उस कलेक्शन को हम लाइब्रेरी कहते हैं, ठीक है। अब देखो फंक्शंस का तुम कलेक्ट करके एक जगह बना रहे हो, उसे तुम क्या कह रहे हो, मॉड्यूल्स। फिर उन मॉड्यूल्स को एक जगह कलेक्ट करके तुम क्या बना रहे हो, लाइब्रेरीज बना रहे हो। तो ये होती है लाइब्रेरीज, और लाइब्रेरी को कैसे बनाते हैं, कैसे इंपोर्ट करते हैं, कैसे उसके फंक्शंस को यूज़ करते हैं, ये सब हम सीखने वाले हैं लाइब्रेरीज के चैप्टर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे कौन सा चैप्टर है, आगे हमारे पास है फाइल हैंडलिंग। तो अब फाइल हैंडलिंग क्या होती है, देखो फाइल हैंडलिंग में तुम फाइल्स पे काम करने वाले हो, ठीक है। अब तक तुम क्या कर रहे थे, पाइथन फाइल्स बना रहे थे, कोड लिख रहे थे, रन कर रहे थे, कुछ कुछ काम कर रहे थे, काम खत्म, ठीक है, हो गया। अब तुम्हारे पास है फाइल हैंडलिंग। अब तुम फाइल्स बनाने वाले हो, ठीक है। कौन कौन सी फाइल्स, टेक्स्ट फाइल्स बनाने वाले हो तुम, बाइनरी फाइल्स बनाने वाले हो, और तुम सी एस वी फाइल्स बनाने वाले हो। टेक्स्ट फाइल्स क्या होता है सबको पता है, तुम नोटपुट नोटपैड खोलते हो अपने कंप्यूटर पे, कुछ कुछ टाइप करते हो और सेव कर देते हो, वो dot T X T format में सेव होता है, यानी कि एक टेक्स्ट फाइल बन गई वो। अब वही हमारा हमारे पास वर्ड भी होता है, ठीक है। अगर तुम एक वर्ड में, एम एस वर्ड में अगर तुम चीज़ों को लिख के स्टोर कर रहे हो तो वो टेक्स्ट फाइल नहीं होती है, तुम्हें यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। टेक्स्ट फाइल हमारे पास नोटपैड से मिलती है, तुम फ़ोन में भी बना सकते हो, कैसे बना सकते हो वो वीडियो में मैंने बताई हुई है अलग से कि फ़ोन में चीज़ों को कैसे करना है, तुम उसको एक्सेस ज़रूर से ज़रूर कर लेना। तो यहाँ पर तुम टेक्स्ट फाइल में ऐसे चीज़ों को सेव करने वाले हो, ठीक है, और एडिट भी कर सकते हो तुम सिर्फ कोडिंग करके, ठीक है। अब मैंने तुम्हें ये यहाँ पर ये नहीं बोल रहा कि तुम नोटपैड खोलोगे, लिखोगे, सेव करोगे और फिर वो तुम्हारी टेक्स्ट फाइल बन गई, ऐसा नहीं करना है तुम्हें। तुम्हें यहाँ पर ये सारा का सारा काम कोडिंग के हेल्प से करना है, ठीक है। तुम यहाँ पर पाइथन के कोड के हेल्प से तुम फाइल्स बनाने वाले हो, टेक्स्ट फाइल बना रहे हो, क्रिएट कर रहे हो, उसको तुम उसमें तुम चीज़ों को स्टोर कर रहे हो, मतलब लिख रहे हो, और उसके बाद फिर एडिट कर रहे हो, सेव कर रहे हो, जो करना है कर रहे हो, ठीक है। तो ये टेक्स्ट फाइल की जो चीज़ें हैं ये तुम कोडिंग के हेल्प से कर रहे हो। उसी तरह से तुम सी एस वी फाइल्स भी बनाने वाले हो। सी एस वी फाइल्स क्या होती है, कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज, ये बहुत ज़्यादा सिमिलर होती है एक्सेल फाइल्स की तरह से, ठीक है। तो तुम एक्सेल फाइल्स की तरह इनमें काम कर सकते हो सी एस वी फाइल्स में, ठीक है। और इसमें भी तुम वही कर सकते हो, सारा का सारा काम कोडिंग से होगा, तुम कोडिंग से इसमें चीज़ों को स्टोर करा सकते हो, मतलब चीज़ें लिख सकते हो यहाँ पर, तुम एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, जो कुछ भी काम है कर सकते हो। उसी तरह से बाइनरी फाइल्स भी होती हैं, बाइनरी फाइल्स में भी तुम सेम काम कर सकते हो, सारा का सारा काम कोडिंग से, ठीक है। इसी तरह से फाइल हैंडलिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है हमारे लिए। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास है रिकर्जन। यहाँ पर तुम्हारा थोड़ा सा माथा घूमने वाला है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है कि हम फंक्शन के अंदर ही फंक्शन को कॉल करते हैं। अब यहाँ पर मैं तुम्हें ज़्यादा डीपली हर एक चैप्टर को नहीं बताऊंगा, वरना तुम वीडियो बंद करके चले जाओगे, तुम्हारा इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो रिकर्जन तुम समझ गए क्या होता है, कोई एक फंक्शन के अंदर ही हम फंक्शन को कॉल करेंगे, उसे हम रिकर्जन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है idea of algorithm and efficiency. इसमें हम ये देखने वाले हैं कि हम अपने प्रोग्राम को कैसे अच्छा बना सकते हैं, ठीक है, कैसे ज़्यादा एफिशिएंट बना सकते हैं, मतलब कि कौन सा प्रोग्राम, जैसे प्रोग्राम काफ़ी अगर लंबा हो गया तो फिर वो ज़्यादा बेटर नहीं है, मतलब प्रोग्राम थोड़ा छोटा हो लेकिन समझ में भी आए, ऐसा नहीं कि उसमें तुमने ऐसा फार्मूला लगा दिया, कोई एक ऐसा मैथमेटिकल फार्मूला लगा दिया, या फिर कुछ भी ऐसा काम कर रहे हो जो समझ नहीं आ रहा कि अचानक से ये क्या कर दिया भाई, मतलब थोड़ा सा रीडेबल भी होना चाहिए, प्रोग्राम छोटा भी होना चाहिए, ठीक है। पाइथन बनाई इसलिए कि तुम प्रोग्राम्स को जल्दी जल्दी छोटा में बना दो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे है डेटा स्ट्रक्चर्स वन। अब डेटा स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, देखो हम जैसे चीज़ों को कैसे स्टोर करते हैं, जैसे डेटा क्या होता है, कोई भी रॉ फैक्ट और फिगर होते हैं डेटा उन्हें हम कहते हैं, तो ये बेसिक डेफिनेशन है डेटा का। तो हम डेटा को किस तरह से स्टोर करते हैं हम, ठीक है, किस किस तरह से हम ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है, उसको हम कहते हैं डेटा स्ट्रक्चर्स, ठीक है। अब बहुत सारे तरीके होते हैं ऑर्गेनाइज करने के, तो वही ऑर्गेनाइज करने के जो जो तरीके होते हैं उन्हें हम कहते हैं डेटा स्ट्रक्चर्स। तो डेटा स्ट्रक्चर वन जो है हमारे पास है वो है लीनियर लिस्ट का, और डेटा स्ट्रक्चर टू है उसमें हम पढ़ने वाले हैं स्टैक्स और क्यूज़ के बारे में, ठीक है। तो इसके बारे में ज़्यादा डीप में मैं नहीं जाऊँगा। और तुम अगर इंजीनियरिंग करने वाले हो अगर तुम, तो फिर जेई का प्रिपरेशन कर रहे होगे, काफ़ी दिमाग ख़राब हो रहा होगा तुम्हारा, खैर क्या कर सकते हैं। तो अगर तुम इंजीनियरिंग करने वाले हो तो तुम्हें डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम तो करना ही करना पड़ेगा, इसके अलावा इसके बिना तुम्हें जॉब नहीं मिल पाएगी, मतलब बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होगी जॉब मिलने में, और तुम्हें इसमें ये थोड़ा डिफिकल्ट भी होता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ में तो बेसिक है, ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं, फिर भी डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर तुम अभी से इस पर ध्यान दो तो काफ़ी मज़ा आएगा तुम्हें। आगे बढ़ते हैं, तो ये चैप्टर एट और चैप्टर नाइन हो गए तुम्हारे पास, डेटा स्ट्रक्चर वन और डेटा स्ट्रक्चर टू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टेन, इसमें क्या है, कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसमें तुम्हें क्या है, वही है कि नेटवर्किंग कैसे होती है, ब्रिज क्या होता है, राउटर क्या होता है, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें होती हैं। और सिक्योरिटी की कुछ कुछ चीज़ें, साइबर सिक्योरिटी की कुछ चीज़ें आएंगी, कौन सी, कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क कॉन्सेप्ट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब इलेवन चैप्टर नंबर जो है, फिर इलेवन चैप्टर नंबर है, उसमें तुम्हें डेटाबेस के बारे में बताया जाएगा, ठीक है। क्लास टेंथ में हो सकता है तुम लोगों ने पढ़ा होगा डेटाबेस के बारे में, और मतलब वही माई एस क्यू एल वगैरह वही जो होता है, ठीक है। तो क्लास तो चैप्टर नंबर इलेवेंथ जो है वो रिलेशनल डेटाबेस के बारे में है। फिर चैप्टर नंबर ट्वेल्थ जो है वो सिंपल क्वेरीज के बारे में है, ठीक है। तुम यहाँ पर क्वेरीज लिखने वाले हो, कमांड्स लिखने वाले हो, और उससे तुम डेटाबेस में चीज़ों को मैनेज करने वाले हो, ठीक है। फिर चैप्टर नंबर थर्टीन वो भी table creation and data manipulation commands है, वो भी वही है। फिर चैप्टर नंबर फोर्टीन, इसमें भी ग्रुपिंग है, रिकॉर्ड्स और जॉइंस इन एसक्यूएल, ठीक है। तो तुम्हारे पास चैप्टर नंबर इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, ये सारी की सारी चीज़ें तुम्हें प्रॉपर तुम्हें डेटाबेस सिखाएंगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे है तुम्हारे पास चैप्टर नंबर फिफ्टीन। चैप्टर नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, चैप्टर नंबर फिफ्टीन है interface Python with my SQL, ठीक है। अब इंटरफेस पाइथन विद my SQL क्या करता है कि हम पाइथन को और माई एसक्यूएल में हम जो भी डेटाबेस में चीज़ों को पढ़ने वाले हैं उनको आपस में जोड़ देंगे, ठीक है। अब इनको जोड़ के हम आपस में, मतलब पाइथन से ही, अभी हम क्या कर रहे थे फाइल हैंडलिंग में, हम वहाँ पर चीज़ों को स्टोर कर रहे थे, टेक्स्ट फाइल ये सब बना रहे थे, ठीक है, टेक्स्ट फाइल, सीएसवी फाइल ये सब बना रहे थे, लेकिन हम यहाँ पर अब पाइथन से डेटाबेस में छेड़छाड़ करेंगे, ठीक है। अब हम डेटाबेस में यहाँ पर घुसेंगे और इस चैप्टर और ये जो चैप्टर है इंटरफेस पाइथन विद my SQL, इसके लिए भी अलग वीडियो की तुम इसको फ़ोन पे कैसे करोगे और डेटाबेस के लिए भी तुम फ़ोन पे कैसे चीज़ों को यूज़ करने, चीज़ों को करने वाले हो, वो भी वीडियो है, तो तुम्हें प्लेलिस्ट ज़रूर से ज़रूर एक्सेस करना पड़ेगा, ठीक है।
और ये जो चैप्टर है, ये जो लास्ट चैप्टर है इंटरफेस पाइथन विद माईएसक्यूएल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस चैप्टर की हेल्प से तुम्हें एक Project बनाने को मिलेगा क्लास ट्वेल्थ में। इसमें तुम्हें बोला जाएगा कि कोई एक ऐसा Project बनाओ जिसमें तुम पाइथन और माईएसक्यूएल को कनेक्ट करके कुछ भी बनाओ, ठीक है, कोई एक Project बनाओ। अब वो Project क्या क्या होता है, बैंक मैनेजमेंट सिस्टम होता है, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम होता है, उसमें यही होता है कि कौन सी बुक किस बच्चे ने उठाई, कौन सी बुक कब पब्लिश हुई, ये सारा रिकॉर्ड, ऐसा रिकॉर्ड रिकॉर्ड स्टोर करने का जो कुछ भी है, ठीक है, ऐसा मेजरली बनाते हैं बच्चे। और बैंक मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, या फिर ऐसा कुछ भी होता है, तो ये वही है। तो ये Project तुम्हें बनाना होता है और ये Project भी तुम फ़ोन से बना सकते हो, कैसे बना सकते हो सब कुछ बताया हुआ है प्लेलिस्ट में, ठीक है। और अभी मैं तुम्हें ये बताने वाला हूँ कि ये जो तुम Project बनाने वाले हो इसके लिए भी मैं वीडियो लेके आऊँगा कि तुम कैसे बहुत अच्छा Project बना सकते हो। और मैंने कौन सा Project बनाया था उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। और वो वीडियो है, आ, मैंने एक बनाया था क्लास मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। और उस वीडियो को मैं तो बोलूँगा कि तुम ज़रूर से ज़रूर देखो ताकि तुम्हें और इंटरेस्ट आए। अभी वो उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखना, ठीक है। मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ उस वीडियो को बहुत ज़रूर देखो तुम, क्योंकि वो जो मैंने Project बनाया था वो क्लास ट्वेल्थ में मैंने बनाया था और वो जी you I based था, ठीक है, G U I based, G U I graphical user interface, ठीक है। अगर तुम्हें नहीं पता हो तो मैं बता दूं, अगर अभी जो तुम प्रोग्राम बनाते हो उसमें क्या होता है कि वन प्रेस करो तो हम ऐड करके देंगे चीज़ों को, तुम ये प्रेस करो, अगर तुम्हें आगे बढ़ना तो तुम वाई प्रेस करो, अगर नहीं बढ़ना तो एन प्रेस करो, ठीक है, ये सब होता है, ठीक है। लेकिन जी you I based जब भी हम प्रोग्राम बनाते हैं उसमें क्या होता है कि उसमें हमारे पास ऑप्शंस दिख रहे होते हैं, हम वहाँ पर माउस से क्लिक कर रहे होते हैं, ठीक है, हमें ऑप्शंस, इमेजेस, आइकन्स, ये सारा कुछ दिख रहा होता है, टैब्स वगैरह सब कुछ दिख रहे होते हैं। इसे हम कहते हैं जी you I based, इसे हम कहते हैं जी you I based programme. और उस तरह से मैंने बनाया था पूरा का पूरा एक क्लास मैनेजमेंट सिस्टम, तो वो एक सॉफ्टवेयर मैंने बनाया था, तो वो तुम्हें ज़रूर देखना है, ठीक है। तो ये था तुम्हारे पूरे के पूरे क्लास ट्वेल्थ का कंटेंट। तो ये सारा कुछ तुम पढ़ने वाले हो क्लास ट्वेल्थ में, काफ़ी मज़ा आने वाला है। वीडियोस अपलोड करता रहूँगा, जिस तरह से तुम्हें मज़ा आया है क्लास एलेवेंथ में वैसे ही तुम्हें क्लास ट्वेल्थ में भी मज़ा आने वाला है। और हो गई बातें, मैंने सब कुछ बता दिया, और चलो वीडियो ख़त्म करते हैं।